असलाम अलेकुम नाजरीन वेलकम बैक टू मारी चैनल सोनिया की दुनिया मैं हूँ सोनिया हसन और आज आपके साथ मिलकर किचन टाइम में बनाने जा रही हूं कड़ी पकोड़ा तो सबसे पहले आपसे इंग्रेडियंट्स शेयर कर लेते हों हूं इंग्रेडियंट्समी हमें तियुक्र मेरिच सब्स कीसाना सू इस मेड़ा लाल मेर्च मुऴत काड़ नमटका काजिए मुथा चाहिए quería हो प् sava देही अधा कलु लिया है लोग अधा क्लो ला क्लस करां कियुक् ansch おबाल पतला कर लेना है अलाइदा से एक बाउल लेना है और उसमें तकरीब अपने बेसन डालना है पेसन एक कप डाल के उसके अंदर आपने एक से देल्ड कप पानी आड़ करना है जिसको आपने क्या करना है कि बीटर के साथ या चमच के साथ या जैसे भी जो भी चीज अवैलेबल हो आपने डेल कप पानी आइड करके उसको अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है बीटर के साथ आपने उसको बीट कर लेना है ताकि उसके अंदर बिल्कुल भी कोई अच्छी तरह से इसको आपने मिक्स करना है ताके इसमें कोई किसी भी तरह की जोड़ा वा बेसन या गुटली या इस तरह से बिल्कुल भी न रह जाए यहीं तो जब आप फिर इसको चूले पर पकाएंगे तो वह जो बेसन है ना या तो उसकी गुटलियां से बनके पक जाएंगी या फिर वह कच्छा ही रह जाएगा कड़ी के अंदर ना इसको अच्छी तरह से आपने जो है वह पीट कर लेना के दही को भी आपने जो है वह अच्छी तरह से बीट कर लेना है जिस तरह से थोड़ी सी ठ्क कर लेंना श्मज्च थे ऑन जा ऑने स्थे खतले में ज़सी थे होती है तो यह मैं रहा तव पतला कर लेतल है जंतए तो इसके अजह कर बिल बार हो पमको לה कर एट करket जितने से भी वह इसतरा का पतला हो जाए आपने इसको फिर बीट करके बिल्कुल आपने इसको पतला सा लस्ती टाइप कर लेना है बीट करनेके बाद आपने बर्तन लेना है बर्तन में आपने वही जो दही बीट किया वह दो आपने जो बीट का देनाया ऊपने और अपने आपने बेट से हुआ प्छा मी जा था ना टाकि यह नहीं हो कि भरतन के बिर्टन ना मिकस करने नहीं आएक बार से बसें भाळावची वघ्भाल मैं जो इसमें मैं ढाम स्वा-ट ऐयर या और आपने लिज़के नहींदा लिखा मैं पेट करने यहां यह दूब नहीं गल्सियो वी ना जो दही था हमारा उसके अंदर जो बेसन में हमने पानी को बीट किया वा था ना उसको याद रखेगा मेडियम फ्लेम पे आपने पकाना है नहीं तो यह बहुत जल्दी उबल जाएगी उबल के गिर जाएगी इसमें आपने जो हमारा प्याज और टिमाटर था बारीक उसको क हिलाते जाएगा साथ के साथ इसको कटीन में आपको तवज्जों से हिलाना पड़ेगा नहीं तो यह उबल जाती होती है ना बॉयल हो जाती है सारे इंग्रीडियंट्स इसमें आड़ कर लेंगे इंग्रीडियंट्स दबारा देख लें तीन से चार हरी मिर्चें का टीवी हमारे पास जो है वो वन टी स्पून काली मिर्च वन टी स्पून गरम मसाला वन टेबल स्पून लाल मिर्च वन टेबल स्पून नमक वन टेबल स्पून हल्दी वन टेबल स्पून अद्रक लेटसन और कड़ी पत्ता, जीरा और सुकधनिया का इसमें डाइड कर दिया है हमने और इसको अच्छी तरह से आपने चमच से फिला अब आपने इसको medium flame पर पकने देना है ताकके जो प्याज और टिमाटर वगरा है वो गल जाए और जो हमारा basin था वो अच्छी तरह से दही के सात्व पक जाए तो इसको हिलाते इसलिए रहेंगे क्योंकि अगर आप इसको नहीं हिलाएंगे तो यह गिर जाएगा बरतन में से बॉयल होके क्योंकि अगर आपको लगे कि थोड़ा सा थिक है ना तो इसके अंदर आपने एक या डेल ग्लास मतब जितना आपको रिक्वाइड हो उतना आपने इसमें पानी आड़ कर लेना है क्योंकि हमें इसको बहुत ज़दा थिक भी नहीं करना पका कर आपने इसको ज़रा पतला ही हैं क्यूंकि इसमें पकोड़े याड करने होते हैं पकोड़े थार करने के लिए आपने अलादा पास में एक कब आपने बेसं लेना है उसमें मैंने एक चोटी टमाटर एक छोटी प्यास, एक छोटा आलू, तीन सी चार हरी मिर्चे और पालक के थोड़े से पत्ते, उनको मैंने बरीक काट कर इसमें एड़ कर दिया है, उसमें मैंने जो है वो पानी थोड़ा सा जिस तरा थिक आप रखना चाहें, पकोड़े आप बनाते होंगे घरों में, उसमे लाल मेर्च आड़ कर देनी है, यह मैं आपको एक कप बेसन के पकोड़े अगर बनाने हों तो वो बता रहे हूं, पानी इसमें उतना ही आड़ करना है, आपने जितना आपने इसको ठेक किया जितना बतला करना है, आपने इसको उसकी मुनास्बत से आप इसमें पानी और इदर हमारी कड़ी को जो शार है उसको ही लाते जाएंगे साथ के साथ ठीक भी हो रही है। इसको इतना बतला रखना है कि इसमें जो है पकोड़े डलें तो ये गाड़ी ना वह जादा। ऑईल हमारा गरम हो चुका हुगा है पकोड़े हम अपने फ्राइ कर लेंगे। जितनी देर में हमारे पकोड़े फ्राइ हो जाएंगे उतनी देर में हमारी कड़ी भी त्यार हो चुकी होगी। कड़ी भी तयार है पकोड़े भी तयार है यही पकोड़े आपने कड़ी में आड़ कर देना है इसको आपने हिला देना है गरम-gरम कड़ी है। और दूसरी तरफ आपने तड़का लगाने के लिए तर्विबन तिन से चार टेबल स्कून आपने ओइल लेना है। उसमें एक चोटी प्याज एक बारी इक आपने डीना है। सुका धनिया और जीरा डाल देना है। अच्छा जी तरह से आपने इसको जो है गॉल्डन ब्राउन कर लेना है गॉल्डन ब्राउन हो चुका है हमारा प्याज इसको उठाएंगे और कड़ी में आपने इसको डाल देना है ये हमारी कड़ी को जी तरका लग गया है हैं जी नाजरीन कडी पकोडा तया है हमारा और उमीद करती हूं कि आपको मेरी रैसेपी पसंद आई होगी अगर आपको रैसेपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लायक कीजिएगा और रैसेपी ट्राइएगा कमेंट में अपना फीडबैक भी जरूर दीजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताके आपको मेरी नहीं आने वाली वीडियोस में मिलती रहें अपना बहुत ख्याल रखिएगा अलाफेज